जय हिंद मित्रों, आज हम कंप्यूटर से संबंधित माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस से संबंधित बड़ा ही महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर लेकर उपस्थित हैं, जो कि आने वाली परीक्षाओं के लिए बड़ा ही उपयोगी है। तो आइए देखते हैं देखते हैं। एक ऑटो करेक्ट एंट्री में एक सिंबल या अनेक लाइनों को टेक्स्ट को बदलने के लिए क्या करते हैं? वर्ड डॉक्यूमेंट में सबसे पहले सिंबल को इंसर्ट करें या टेक्स्ट को टाइप करें और इसके बाद टेक्स्ट को, टेक्स्ट या सिंबल को सिलेक्ट करें और ऑटो करेक्ट डायलॉग बॉक्स में जाएँ। नेक्स्ट है, मेनू चेक स्पेलिंग के ऑप्शन की सुविधा कौन उपलब्ध कराता है? तो इसे कहते हैं फॉर्मेट। नेक्स्ट है, वर्ड का वह फीचर जो स्पेस की मात्रा को कैरेक्टर के निश्चित कॉम्बिनेशन के बीच स्वतः एडजस्ट कर देता है, जिसके चलते सारे शब्द समान रूप से स्पेस्ड दिखाई पड़ते हैं, को क्या कहा जाता है? उसे कॉर्निंग कहा जाता है। नेक्स्ट है, एमएस वर्ड स्क्रीन के रूलर पर क्या उपलब्ध नहीं है? सेंटर इंडेंट उपलब्ध नहीं है। नेक्स्ट है, डॉक्यूमेंट में पिक्चर या टेक्स्ट जोड़ने या रखने के लिए किसका प्रयोग करते हैं? तो इसमें इंसर्ट का प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, एमएस आउटलुक क्या है? Personal information manager email communication software है। नेक्स्ट देखते हैं, डॉक्यूमेंट में शब्द को ढूँढने और सही करने के लिए यूजर किस कमांड का प्रयोग करते हैं, करता है? तो इसमें फाइंड एंड रिप्लेस का इस्तेमाल करता है। नेक्स्ट है, एमएस वर्ड को प्रारंभ करने का तरीका क्या है? Start all programs, MS Office, MS Word. Next है, पेज ब्रेक का क्या अर्थ है? डॉक्यूमेंट को अलग पार्ट नए पेज से स्टार्ट करना। नेक्स्ट है, किस बार में राइट साइड पर कितने कंट्रोल बटन होते हैं? टाइटल बार में राइट साइड पर कितने कंट्रोल बटन होते हैं? इसमें तीन होते हैं। नेक्स्ट है, एमएस वर्ड में सर्वाधिक कौन से टूल बार का प्रयोग उपयोग किया जाता है? इसमें standard and formatting tool bar का इस्तेमाल जो किया जाता है। नेक्स्ट देखते हैं, रूलर कितने प्रकार के होते हैं? तो इसमें दो प्रकार के होते हैं रूलर। नेक्स्ट है, रूलर कमांड किस मेनू में होती है? व्यू मेनू में होती है। नेक्स्ट है, रूलर के नीचे एमएस वर्ड का मेन एरिया होता है, इस मेन एरिया को और क्या कहते हैं? उसे टेक्स्ट एरिया कहते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, टेक्स्ट एरिया में माउस पॉइंटर किस आकार का होता है? इसमें कैपिटल आई आकार का होता है।
नेक्स्ट देखते हैं, स्टेटस बार कहाँ होता है? टेक्स्ट एरिया के ठीक नीचे होता है। मेनू बार किसके ठीक नीचे होता है? टाइटल बार के। नेक्स्ट है, मेनू हेड किसको व्यक्त करता है? एक पुल डाउन मेनू को। नेक्स्ट है, गहरे रंग के कमांड्स क्या कहलाते हैं? इनेबल कमांड्स उसे कहते हैं। नेक्स्ट है, हल्के रंग या ग्रे कलर के कमांड्स क्या कहलाते हैं? डिसेबल कमांड्स कहलाते हैं। नेक्स्ट है, किसी ओल्ड डॉक्यूमेंट को खोलने के लिए किस कमांड का प्रयोग करते हैं? ओपन का। नेक्स्ट है, किस किस कमांड से एम एस वर्ड क्लोज किया जा सकता है? एग्जिट से। नेक्स्ट है, एडिट मेनू में वर्ड डॉक्यूमेंट को क्या करने से संबंधित कमांड्स होते हैं? क्या करने से संबंधित कमांड्स होते हैं? तो इसमें संपादित। नेक्स्ट है, किस कमांड से किसी सिलेक्टेड टेक्स्ट को पूरी तरह रिमूव कर सकते हैं? क्लियर। नेक्स्ट देखते हैं, किसी ऑप्शन को क्लिक करने पर डॉक्यूमेंट्स वेब पेज की तरह दिखाई देता है, वेब लेआउट उसे कहते हैं। वेब लेआउट ऑप्शन किस मेनू में होता है? व्यू मेनू में होता है। नेक्स्ट है, वेब लेआउट ऑप्शन किस मेनू में होता है? व्यू मेनू में। नेक्स्ट है, प्रिंट लेआउट ऑप्शन को क्लिक करने पर डॉक्यूमेंट किस फॉर्म में दिखाई देता है? तो इस ये जो है प्रिंट फॉर्म में दिखाई देता है। नेक्स्ट है, किसी वर्ड या टेक्स्ट को रिप्लेस करने की शॉर्टकट की कौन सी है? तो इसे कंट्रोल प्लस एच ये है शॉर्टकट की। नेक्स्ट है, गो टू ऑप्शन की शॉर्टकट की कौन सी है? कंट्रोल प्लस जी। नेक्स्ट है, किस ऑप्शन की मदद से वर्ड के विभिन्न टूल बारों को शो या हाइड किया जा सकता है? इसमें टूल बार से। नेक्स्ट है, header and footer point, header and footer option किस मेनू में है? व्यू मेनू में है। नेक्स्ट है, किस कमांड की मदद से डॉक्यूमेंट्स की सामग्री को छोटे या बड़े साइज में देखा जा सकता है? जूम। नेक्स्ट है, डेट एंड टाइम ऑप्शन किस मेनू में होता है? इंसर्ट मेनू में होता है। नेक्स्ट देखते हैं, हाइपरलिंक ऑप्शन की शॉर्टकट की कौन सी है? तो इसमें कंट्रोल प्लस के है। किस कमांड किस कमांड की मदद से किसी पॉइंट किसी फॉन्ट को कोई स्पेशल सिंबल डॉक्यूमेंट्स में टाइप किया जा सकता है? तो उसे कहते हैं सिंबल। धन्यवाद मित्रों।